भारत गौरव आचार्य श्री pulak sagar ji gurudev के प्रवचन और लेटेस्ट धार्मिक भजन व कार्यक्रम निशुल्क देखने व सुनने के लिए हमारे YouTube channel Jinshranam media को आज ही सब्सक्राइब करें और सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें।
महावीर के पास कोई डिग्री नहीं थी, raam के पास कोई डिग्री नहीं थी, लेकिन ये लोग ना इंजीनियर थे, ना डॉक्टर थे, ना वकील थे, ना राष्ट्रपति थे, ना प्रधानमंत्री थे। ये अनपढ़ लोग, कागज कलम छुई नहीं, मसीना ली नहीं हाथ, जिन्होंने कभी कलम नहीं उठाई और किताब नहीं पढ़ी, ध्यान रखना ये अच्छे और सच्चे इंसान थे। आप भी अच्छे और सच्चे इंसान बनो, डिग्रियों का कोई मूल्य नहीं हुआ करता है, ध्यान रखिए। एक अच्छा इंसान बनो। तुम्हें मालूम है ये लोग कोई स्कूल में नहीं गए, ना इन्होंने कोचिंग की, ना इन्होंने पढ़ाई की। ये अनपढ़ लोग जिन्हें खुद लिखना नहीं आता था, आज पढ़े लिखे लोग इन पर शोध कर रहे हैं। ध्यान रखिए, अनपढ़ लोगों पर पीएचडी कर रहे हैं लोग। मीरा पर पीएचडी की जाती है, कबीर पर पीएचडी की जाती है। एक बात ध्यान रखिए, कान खोल करके सुन लीजिए, डिग्रियों से आदमी महान नहीं बनता, बल्कि एक अच्छे नेक इंसान बनो। तुम यदि पढ़ भी ना पाओ तो सारी दुनिया तुम पर किताबें लिखने को तैयार हो जाएगी। तुम्हारा जीवन महान हो जाएगा, तुम्हारा जीवन धन्य हो जाएगा। शिक्षा के साथ साथ जीवन के संस्कार भी हासिल करो। यदि संस्कार ना होंगे तो पढ़ाई लिखाई कुछ काम ना आएगी। ध्यान रखिए, जीवन में अच्छी बातें अपने जीवन में स्वीकार। ध्यान रखना मेरे बच्चों, जीवन को लायक बनाने में 100 साल भी कम पड़ जाते हैं और जीवन को नालायक बनाने में एक क्षण भी बहुत हुआ करता है। गलत बातें हमारे अंदर जल्दी आती हैं, अच्छी बातों के लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है। जीवन को लायक बनाइए, जीवन को नालायक कभी मत बनाइए। मान्यवर, एक भी बुराई यदि तुम्हारे भीतर आ गई तो एक बुराई 100 अच्छाइयों पर पानी फेर दिया करती है। ध्यान रखिए, आप यह प्रयास करें, एक भी बुराई हमारे अंदर नहीं आना चाहिए। एक बात बताओ, 1000 लीटर दूध रखा है और उसमें एक नींबू निचोड़ दो तो क्या होगा? दूध फट जाएगा ना। 1000 लीटर को एक नींबू ने निचोड़ दिया तो दूध फट गया। वैसे हमारे पास 1000 गुण हो, एक अवगुण आ गया तो सारे गुण हमारे बेकार हो जाया करते हैं। उन गुणों का जीवन में कोई महत्व नहीं हुआ करता, कुछ नहीं हो सकता उससे हमारा। मान्यवर, एक भी बुराई ना आए हमारे जीवन में, ये जिंदगी की सबसे बड़ी पर। एक मुल्ला नसरुद्दीन था, जवान हो गया, तो जब जवान हुआ उसकी शादी का अवसर आ गया। लड़की वाले देखने आए। लड़की के पिता ने कहा कि मुल्ला दारू पीता है? मुल्ला ने कहा दारू? आज तक जिंदगी में हाथ नहीं लगाया दारू को। क्या रम होती है, क्या विस्की होती है, क्या ठर्रा होता है, क्या देसी होता है, भाई साहब मैं तो नाम तक नहीं जानता। आप विचार करो। लड़की के बाप ने कहा यार बड़ा अच्छा है। बोले मुल्ला एक बात बता, तू जुआ खेलता है? अरे बोले जुआ, ताश में 52 पत्ते होते हैं, मैं ये भी नहीं जानता है। कौन हुकुम का बादशाह है, कौन गुलाम, मैं नहीं जानता। चिड़ी की बेगम कौन होती है, मैं आज तक नहीं जानता कि ईंट का इक्का क्या होता है, मैंने आज तक ताश नहीं खेली है। अच्छा मुल्ला एक बात और बता, तूने कभी चोरी की है? बोले चोरी? भीड़ में कैसे ब्लेड मारी जाती है ये मुझे नहीं आता है। कैसे पैसे चुराएं, कैसे नोट चुराएं, और जब भीड़ का झुंड निकल रहा हो तो चेन कैसे खींची जाती है तेज गाड़ी करके मोटरसाइकिल में, मुझे ये भी नहीं मालूम है। विचार करिए। लड़की के बाप ने कहा यार मुल्ला तेरे पास एक भी अवगुण नहीं है, तू दारू नहीं पीता, तू चोरी नहीं करता, तू जुआ नहीं खेलता, एक भी बुराई नहीं है तेरे पास। मुल्ला बोला नहीं, बस एक बुराई है मेरे पास, बाकी कोई बुराई नहीं है। बोले क्या? बोले मैं झूठ बोलता हूं। कुछ लोगों को घर जाके समझ में आएगा। बोले मैं झूठ बोलता हूं, इसका मतलब कि मैं चोरी भी करता हूं, मैं जुआ भी खेलता हूं और मैं दारू भी पीता हूं। ध्यान रखिए, एक अवगुण पूरे जीवन को बर्बाद कर दिया करता है। एक भी बुराई हमारे जीवन में नहीं आना चाहिए। प्रयास करिए अपने जीवन। मालूम है तुम्हें बुराई कैसे आती है जीवन में? पता है हमारे जीवन में अवगुण कहां से आते हैं? कौन देता है हमारे जीवन में बुराइयां? ऐसा बच्चा खड़ा हो जाए जो ये कहता हो कि वो मम्मी पापा ये सोचते हो कि मेरा बेटा इस देश का सबसे बड़ा चोर बने। है कोई माँ बाप ऐसे? बोलो।
है किसी के माँ बाप ऐसे जो ये कहते हो मेरा बेटा दारू पिए? हैं किसी के माँ बाप? हैं तो खड़े हो जाओ, मैं उसके दर्शन करना चाहता हूं और उसके माँ बाप को सम्मानित करूंगा। है कोई माँ बाप? मैं तो आपसे कहता हूं, हकीकत में सोचना, मेरी तरफ देखिए, इधर उधर मत देखो, हकीकत में सोचना, एक चोर भी अपने बच्चे को ईमानदार बनाना चाहता है या चोर बनाना चाहता है? बोलिए। एक शराबी बाप भी चाहता है मेरा बेटा शराब ना पिए, और एक सिगरेट पीने वाला बाप भी चाहता है कि मैं पी रहा हूं तो पिए, लेकिन बच्चा सिगरेट नहीं पीना चाहिए। ध्यान रखिए। एक झूठ ने बोलने वाले माँ बाप भी चाहते हैं कि मेरा बच्चा सच बोलना चाहिए, झूठ नहीं। कहते नहीं है माँ बाप की सच बोल, भले माँ बाप झूठ बोले, लेकिन बच्चे से क्या चाहते हैं कि मेरा बेटा। फिर आप ये बताइए, जब आपके माँ बाप ये सब नहीं चाहते हैं तो फिर आदमी में ये बुराई कहां से आती है? चिंतन करना है। माँ बाप तो अपने बच्चों को बुरा नहीं। एक इतने शिक्षक यहां बैठे हैं, मैं शिक्षकों का शिक्षक हूं, ध्यान रखना। आज सब रिपोर्ट दे जाओ। किसी टीचर ने आपसे कहा बेटा सिगरेट पियो? बोलो, किसने कहा? नाम बताओ, मैं उसका सम्मान करूंगा। कहा किसी मैम ने कहा आपसे कि बेटी घर से चोरी करके आया करो? कहा चप्पल चुराओ, ये कहा किसी मैडम ने? नहीं कहा ना। प्रिंसिपल ने कहा हो है कि बेटा जब स्कूल आओ तो दो चार पाउच डाल के लाया करो, सिखाया किसी ने? पान मसाला खाया करो बेटा। देखो, माँ बाप ने तुम्हें गलत बनाना नहीं चाहा, गुरु तुम्हें गलत बनाना चाहते हैं क्या? बोलिए। भले टीचर के मुंह में मसाला हो, लेकिन बच्चों को तो नहीं खाने देगा। ध्यान रखिए। यहाँ के टीचरों का मुझे नहीं मालूम, नहीं तो आजकल तो बड़े लफड़े हो गए हैं। गुरु कहते हैं कि शिष्य हमारे पैर नहीं छूते। गुरु को शिकायत है कि शिष्य हमारे पैर नहीं छूते। गुरु भी तो देख ले, तूने भी तो पहन रखे हैं खड़ाओं की जगह जूते, इसलिए शिष्य तुम्हारे पैर नहीं छूते।